नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको गूगल पे से इंस्टेंट personal loan कैसे लेते हैं कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। और देखिए गूगल पे से लोन लेने का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो ये देखने को मिलेगा कि वहाँ पर कोई ना कोई ऑफर आपको देखने को मिलता है। यानी कि हो सकता है आपकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो 100% तक माफ़ हो जाए, या हो सकता है आपकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो 50% तक माफ़ हो जाए। तो गूगल पे से लोन कैसे अप्लाई करते हैं और इंस्टेंटली आपको लोन कैसे मिलता है वो कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो आप शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। डॉक्यूमेंट की बात करेंगे, आधार कार्ड, पैन कार्ड आपको देना है और साथ में आपका एक बैंक अकाउंट ना होना चाहिए जिसमें आप इस पैसे को विड्रॉ करेंगे। और आपका जो सिविल स्कोर है वो देने वाली संस्था पर डिपेंड करता है कि आपका सिविल स्कोर कितना होना चाहिए। फिर भी मैं आपको बता दूं, लोन अप्लाई करने के लिए कम से कम 600 सिविल स्कोर होना आपका बहुत ज़रूरी है। स्क्रीन पर आप देख सकते हो आपके सामने गूगल पे देखने को मिलेगा, जिसे हम जी पे नाम से जानते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर मैं पासवर्ड डालकर ओपन कर देता हूँ। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा कि भाई लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है। सिंपल दोस्तों आप थोड़ा नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आप लास्ट में चले जाएंगे और लास्ट में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि लिखा हुआ है ऑफर। दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप ऑफर पर क्लिक करेंगे आपको बहुत सारे ऑफर देखने को मिलते हैं। देखो नीचे आओगे तो पॉपुलर ऑफर हैं जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। थोड़ा और नीचे आओगे, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑफर देखने को मिलते हैं। ऐसे ही दोस्तों एक और ऑफर देखने को मिलता है जो कि है Money View. अब दोस्तों Money View तो आपको प्ले स्टोर पर भी देखने को मिल जाएगा, पर यहाँ पर आप अगर लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि गेट 50% ऑफ your जो प्रोसेसिंग फीस है आपकी वो 50% माफ़ हो जाएगी। आप यहाँ पर इसको पढ़ लेंगे इस तरीके से बताया गया है कि आपकी जो प्रोसेसिंग फीस है वो 50% तक माफ़ हो जाएगी या आपके जो पाँच सौ रुपये हैं वो माफ़ हो जाएंगे। ठीक है, पाँच सौ रुपये तक का यहाँ पर आपको बेनिफिट मिलेगा कम से कम, या 50% प्रोसेसिंग फीस। और बताया गया है कि ये जो कोड है दोस्तों ये apply for loan and money view for Google Pay है ना, गूगल पे से ही अगर आप अप्लाई करेंगे तभी आपको ये वाला जो कोड है दोस्तों वो यहाँ पर आपको बेनिफिट देगा, यानी कि आपकी जो प्रोसेसिंग फीस है उसको कम करेगा। नीचे आएंगे, इसकी एक्सपायरी डेट देखने को मिलेगी आपको मई इकतीस दो हज़ार चौबीस। तो आप 31 मई 2024 तक कभी भी जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोड देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे ये कोड है दोस्तों जो कि आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने जो है ये जो कोड देखने को मिलेगा, एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, हो सकता है बाद में आपको ज़रूरत पड़ जाए। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अप्लाई नाउ, अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। अभी आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने आ चुका है Money View. यहाँ पर आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। गेट स्टार्टअप क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों स्टार्टिंग में ही आपको देखने को मिला है कि भाई आपको जो यहाँ पर लोन मिलेगा वो मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों कम से कम आपको जो है पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम पाँच लाख रुपये तक का मिलेगा। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि आपका कोई भी हिडन चार्ज नहीं है, हंड्रेड परसेंट पेपरलेस वर्क होने वाला है। तीन से लेकर साठ महीने के लिए आप यहाँ पर ले सकते हो, दस मिनट के अंदर डिसबर्जल है।
यहाँ पर आप इनकी जो टर्म एंड कंडीशन है उसको दोस्तों फॉलो करेंगे। और यहाँ पर सबसे पहले आप देख लेंगे, बताया गया है कि क्विक एलिजिबिलिटी देखने को मिलेगी, आपके सामने ऑफर आएगा, अपलोड डॉक्यूमेंट है और गेट लोन इंस्टेंटली है। और नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा दोस्तों कि अभी तक इनकी जो रेटिंग है 2.5 मिलियन यूजर है इनके, 4.7 की रेटिंग देखने को मिलेगी 5 में से, 100% ट्रांसपेरेंटी है। और नीचे आएंगे तो कस्टमर केयर जो है सपोर्ट आपको वो 24/7 देखने को मिलने वाला है। इस तरीके के कुछ आपको जो है यहाँ पर डिटेल देखने को मिलेगी। जो है साइन इन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम साइन इन पर क्लिक करेंगे। जैसे साइन इन पर क्लिक करते हैं हमारे सामने जो है मोबाइल नंबर आ चुका है। यहाँ पर हम अलाउ पर क्लिक करेंगे। अलाउ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ा सा वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपके सामने एक जो है लिस्ट आ चुकी है। यहाँ पर पूछा गया है कि आपके पैन कार्ड में जो आपका नाम है वो यहाँ पर आप डाल देंगे। चलिए मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे पूछा गया है कि आपका आप जो है कैसे एम्प्लॉय हैं, यानी कि आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉय हैं, जो भी हैं दोस्तों आप यहाँ पर टिक करेंगे। मैं सेल्फ एम्प्लॉय हूँ। उसके बाद पूछा गया है कि आपकी जो इनकम है वो कितना पैसा तक आप कमा लेते हैं, कितनी आपकी सैलरी मंथली जो है एवरेज आती है। तो आपकी जो भी एवरेज सैलरी होगी दोस्तों वो यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एनुअल फैमिली इनकम यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों तो मोर देन 3 लाख रुपए यहाँ पर आ गया। उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने फिर से प्रोसेसिंग स्टार्ट होगी और आप जो है नेक्स्ट पेज पर पहुँच जाएंगे। अभी यहाँ पर आपसे पूछा गया है दोस्तों कि आप जो है यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर देंगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ बताएंगे, आप कहाँ पर रहते हैं, अपना पिन कोड देना है, आप मेल हैं या फीमेल हैं वो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप कितने पढ़े लिखे हैं, एजुकेशन टाइप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप बिजनेस नेम बताएंगे। नीचे गेट ऑफर पर क्लिक करके आप अपने ऑफर को जान सकते हैं। तो मैं इस फील्ड को भर के ऑफर पर क्लिक करता हूं और जो भी ऑफर होगा दोस्तों Money View की तरफ से वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों गूगल पे से हमें पूरे दस हज़ार रुपये की लिमिट मिली है, जो कि इस पैसे को हम इंस्टेंटली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये जो ऑफर निकल कर आया है दोस्तों कम से कम चार हज़ार रुपये है। यहाँ पर आप देखेंगे कम से कम हम चार हज़ार रुपये ले सकते हैं और ऊपर देखेंगे दस हज़ार रुपये जो है यहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर ऑफर के नीचे आप देखेंगे दोस्तों हम कम से कम चार महीने और मैक्सिमम छः महीने के लिए यहाँ पर पैसे ले सकते हैं। और यहाँ पर देखने को मिल रही है कि हमारी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो छः सौ पचास रुपये दोस्तों हमें यहाँ पर पड़ेगी। यहाँ पर आपको हैव अ जो है प्रोमो कोड देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप अपना प्रोमो कोड जो मैंने आपको बताया था अभी, उस कोड को दोस्तों आपको यहाँ पर डालकर जो है अप्लाई पर क्लिक करना है। अभी आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने है गूगल पे पे जो हमें कोड देखने को मिला था वो कोड मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है और ओनली जी फॉर तीन सौ पच्चीस रुपये की दोस्तों यहाँ पर जो है हमें बचत हुई है। अभी देखेंगे दोस्तों हमारी जो प्रोसेसिंग फीस है वो तीन सौ पच्चीस रुपये है, जो कि छः सौ पचास रुपये यहाँ पर हमें जो है प्रोसेसिंग फीस देखने को मिल रही थी। तो फिफ्टी परसेंट हमारी जो प्रोसेसिंग फीस है वो यहाँ पर माफ़ हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें कितना लोन लेना है दोस्तों मैं आपको बताऊँ, अगर मैं दस हज़ार रुपये का लोन लेता हूँ तो भी वही प्रोसेस है, क्योंकि दस हज़ार की लिमिट मिली है। और कम से कम अगर मैं यहाँ पर दोस्तों चार हज़ार रुपये का लोन लेता हूँ तब भी वही प्रोसेस है, क्योंकि हम जो है चार हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच यहाँ पर पैसे ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दोस्तों आपको तीन महीने के लिए और चार हज़ार रुपये की जो अमाउंट है वो लेकर दिखाने वाला हूँ। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों फिफ्टी परसेंट जो हमारी प्रोसेसिंग फीस है वो यहाँ पर कट आउट हो चुकी है, माफ़ हो चुकी है। एक सौ सोलह रुपये ही हमें प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ेगी।
और यहाँ पर दोस्तों आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कंफर्म एंड प्रोसीड, इस पर मैं क्लिक करूँगा और loan लेने के लिए एक स्टेप आगे बढ़ जाऊँगा। अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, हम ये जो अप्लाई कर रहे हैं डायरेक्ट पोर्टल के माध्यम से कर रहे हैं। हम यहाँ पर जो loan ले रहे हैं दोस्तों वो जो है Money View के ऐप पर अप्लाई नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये जो Money View से हमें loan जरूर मिल रहा है, पर अप्लाई कहाँ से हो रहा है, ये वेब से हो रहा है, यानी कि वेबसाइट से अप्लाई हो रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने डिटेल है, यहाँ पर हमें कुछ अपनी पर्सनल डिटेल देनी है। तो मैं मैरिड हूँ, यहाँ पर नीचे आएंगे, फादर नाम बताना है, तो चलिए मैं अपने फादर का नाम बताऊंगा। उसके बाद मदर का नाम बताना है। यहाँ पर पूछा गया है कि वेयर do you live, आप अपने घर में रहते हैं या रेंट पर रहते हैं, वो बताएंगे। पर्पस जो है loan का वो यहाँ पर बताना है और उसके बाद आप जो है सेव पर क्लिक करेंगे। तो इस फील्ड को भरता हूँ, आगे सेव पर क्लिक करता हूँ। सब कुछ भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं सेव पर क्लिक करूँगा। उसके बाद एक स्टेप और आगे आ चुके हैं। यहाँ पर हमें बताना है दोस्तों अपना, देखिए रेजिडेंशियल एड्रेस बताना है जहाँ पर हम रहते हैं। उसके बाद पिन कोड देंगे, उसके बाद एनुअल टर्नओवर हम कितना कमा लेते हैं वो बताएंगे, रजिस्ट्रेशन टाइप बताएंगे और नेचर ऑफ बिजनेस बताएंगे। तो ये वाला जो बिजनेस डिटेल है इसको भी हम एक बार भर देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेव पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे हमने यहाँ पर अपनी पर्सनल डिटेल भी दे दी है, बिजनेस डिटेल भी दे दी है। यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप और आगे पहुंच जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे दोस्तों हमने जो यहाँ पर डिटेल दी है उसकी यहाँ पर जो है अब प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है और आगे चल के हमें जो है यहाँ पर KYC कंप्लीट करनी है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों KYC वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर पूरी डिटेल हमारी आ चुकी है। अगर यही एड्रेस है तो कन्फर्म पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर कन्फर्म पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद देखेंगे दोस्तों एक स्टेप और आगे पहुंचने वाले हैं। यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि सब कुछ हो चुका है, KYC कंप्लीट हो चुकी है, आप यहाँ पर अपने बैंक की डिटेल देंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो आपका बैंक कौन सा है वो यहाँ पर आप सर्च करेंगे। मेरा यूनियन बैंक है तो मैं यहाँ पर यूनियन बैंक सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अकाउंट नंबर, तो यहाँ पर अकाउंट नंबर देना है, फिर से कंफर्म अकाउंट नंबर करना है। उसके बाद अपना IFSC कोड देंगे, उसके बाद वेरीफाई नाउ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों जो हमारी बैंक की डिटेल है वो वेरीफाई हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा और पूछा जा रहा है कि अब हमें लास्ट में एक सेल्फी देनी है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐड अ फोटो पर क्लिक करके हम जो है एक सेल्फी कैप्चर करेंगे। सेल्फी मैंने अपलोड कर दी है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों अपलोड नाउ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि हमारी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो लगभग कंप्लीट हो चुकी है। सबमिट पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने है ओके गोट इट कॉन्ग्रेचुलेशन। अब यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन हमारे सामने ओपन हो चुका है। यहाँ पर इनेबल ईएमआई ऑटो डेबिट को ओके करना है, यानी कि इनेबल करना है। अब इससे क्या होगा कि जो भी हमारी चार हज़ार रुपये की तीन ईएमआई पड़ेंगी दोस्तों वो ऑटोमेटिक हमारे बैंक अकाउंट से कट हो जाएंगी। तो यहाँ पर इनेबल नाउ पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर या तो आप एटीएम या डेबिट कार्ड का यूज करके जो है इसको इनेबल कर सकते हैं या आप नेट बैंकिंग के द्वारा जो है इसको इनेबल कर सकते हैं। मैं नेट बैंकिंग को ओके करूंगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का पोर्टल। यहाँ पर आपको अपनी यूजर आईडी डालनी है जो भी आपकी नेट बैंकिंग की है। उसके बाद आप यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे, यहाँ पर आप वेरिफिकेशन कोड डालेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों ऑटो डेबिट इनेबल हो चुका है। नीचे आएंगे, डन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों लास्ट में एक एग्रीमेंट बचा है जो कि यहाँ पर 4 नंबर पर आप देख सकते हो, रिव्यू एंड सबमिट एग्रीमेंट। यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा और कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने एक एग्रीमेंट आ जाएगा। यहाँ पर है प्रोवाइड रेफरेंस, यहाँ पर फैमिली मेम्बर की जो है आपको डिटेल देनी है, उसका फुल नाम देना है, मोबाइल नंबर देना है और या आप अपने जो फ्रेंड है उसका एक मोबाइल नंबर देकर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अभी आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने पूरी डिटेल आ चुकी है। यहाँ पर है प्रोसेसिंग फ़ीस जो है यहाँ पर एक सौ सैंतीस रुपये लग रही है। यहाँ पर प्री ईएमआई जो है वो अड़तीस रुपये की है और यहाँ पर जो इंश्योरेंस है वो एक सौ ग्यारह रुपये का है और यहाँ पर अमाउंट जो ट्रांसफ़र होगी तीन हज़ार सात सौ चौदह रुपये होगी। यहाँ पर आप सी मोर डिटेल पर क्लिक करके दोस्तों पूरी की पूरी डिटेल देख भी सकते हैं। तो पूरे जो loan है दोस्तों उसकी कुछ इस तरीके से आपको डिटेल देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि तीन महीने के लिए आपका ये loan होने वाला है, जो कि आपकी मंथली ईएमआई चौदह सौ इक्कीस रुपये की पड़ेगी और पाँच फरवरी को दोस्तों आपकी पहली ईएमआई जाएगी और इंटरेस्ट रेट आपको बताया गया है थर्टी नाइन परसेंट, यानी कि आप देखेंगे तो तीन भारतीय छत्तीस, तीन परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर आपको इंटरेस्ट पड़ने वाला है। यहाँ पर आप सब कुछ देख लेंगे। सब कुछ देखने के बाद अगर आपको पसंद है तो आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पर बिजनेस loan एप्लीकेशन का जो फॉर्म है वो हमारे सामने आ चुका है, पूरी डिटेल है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आप जो है इसको एक बार रीड कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है और ओटीपी को डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे एग्रीमेंट वेरीफाई सक्सेसफुली, डन पर क्लिक करेंगे। अब ये जो पैसे हैं कुछ ही समय के अंदर हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। यहाँ पर कंप्लीट सब कुछ हो चुका है और दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि money transfer to your bank account progress है और यहाँ पर एक से ले एक, एक घंटे से लेकर मतलब दो घंटे के बीच ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है और कई बार तो दोस्तों मतलब दस पाँच मिनट के अंदर हम ये जो पैसा है वो हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। दोस्तों बैंक की तरफ से भी मैसेज आ चुका है, तीन हज़ार सात सौ चौदह रुपये हमारे बैंक अकाउंट में आ चुके हैं, जो कि हमारा चार हज़ार रुपये का loan था। तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो लगभग दो सौ छियासी रुपये के आसपास जो है वो यहाँ पर हमारा टोटल खर्च हुआ है ये पैसे हमारे बैंक अकाउंट में आने में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।